Hello Friends, Welcome to Code Putley Law Education जैसा कि हम RULET की बात करें RULET 2014 Examination जो अभी होने वाला है जिसको एक तरीके से हम बोल भी सकते हैं कि 12 के बाद में जो भी students 5 year low करना चाहते हैं उनके लिए ये exam mandatory है इसको देकर वो अपना admission या entrance exam के लिए कर सकते हैं तो आज हम ये बात करने वाले हैं कि जो RULET exam है जिसको अभी से present time से लेकर बात की जाए जब तक exam conduct होगा, जब तक 3 months remaining है तीन महीने बचे हुए हैं तो जो aspirants यानि कि जो उमीदवार इस exam के तयारी करना चाहते हैं वो किस तरीके से अपनी जो preparation है उनको motivate करें या preparation को full speed में एक rhythm में चला सकें एक अच्छी तरीके से तयारी कर सकें तो उनको इसके लिए क्या क्या step follow करने हैं तो इन सब की बात शुरू करने से पहले सबसे पहले आप हमारा जो channel है उसको subscribe कर लीजे और latest update या फिर future के अंदर हम कोई भी जो update देंगे उसके लिए जो bell icon है उसको press कर लीजे तो आए हम शुरुवात करते हैं are you let examination से जो फिर 2024 में होने वाला है सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि इसका syllabus क्या है आप जब भी कोई exam दे तो सबसे पहले आपके पास में दो चीजे होनी चाहिए चाहिए आपके पास में exam के 3 months बचें चाहिए 6 months बचें सबसे पहले basic चीज जो mandatory है वो तो होना चाहिए उस exam का syllabus कि आपके exam में कौन-कौन सा question या कौन-कौन से syllabus से question आने वाला है दूसरी चीज होनी चाहिए उस syllabus से related previous year papers जिसमें आप previous year papers में ये देख के पता कर सकते हैं कि हमारा जो exam है उसमें syllabus के कौन से topic से कितने number का question और किस type का question पूछा जा रहा है जिससे आपको syllabus को resolve करने के लिए काफी ज़्यादा help मिल जाती है तो सबसे पहले हम बात कर लें syllabus की तो आपका जो syllabus है उसमें एक English का topic है या syllabus के अंदर जो English का portion है वो hundred number का है अब बात आती है English को cover कहां से करें हम एक ए topic लेंगे और उसकी बात करते वे जाएंगे कि उसे cover कहां से करना है English के अंदर जो भी topics हैं जैसे कि अभी मैंने बात की कि जो 12th pass करके आ रहे बच्चे वो इस exam में बैठेंगे या वो इसके लिए qualify करते हैं तो जो भी बच्चा 12th pass करके आ रहे तो उसने basic सी बात है English तो पड़ी होगी English के अंदर उसने grammar भी पड़ी होगी तो grammar से related portion English के अंदर पूछा जाता है तो वो अपनी जो refresher है पास बुक वगर है उनसे practice करते रहे साथ की साथ में जो test series हम provide करवाएंगे उस test series को करके भी वो उसमें अपनी क्या कर सकते है masters कर सकते है masters का मतलब उसको अपने आपको prepare कर सकते हैं English के लिए second number पे हम बात करें legal terms, latin maxim, constitution, basic law highlighted points है इनमें सबसे जो important हो जाता है वो हो जाता है contract, tort और IPC इनसे सबसे ज़्यादा questions पूछे जाते हैं अब बात आती है कि ये कहां से पढ़े या तो आप इनके लिए कोई specific book purchase करें या फिर हमारी जो test series आने वाली है वो ले या फिर हमारा जो course चल रहा है paid course चल रहा है आप उसमें भी क्या कर सकते हैं enroll कर सकते हैं जिसमें सारे topic आपको continue or sequence wise करवाई जा रहे है बात की जाए इसके बाद में हमारा portion आता है GK का जो की 80 number का portion है GK के अंदर आपके Indian GK भी है और राजस्थान जी के भी है राजस्थान तो obvious सी बात है R.U. का exam है तो राजस्थान तो आएगी आएगी साथ में Indian GK भी है इसके बाद science and tech है science technology है इसके बाद GS journal science है सामाने विध्यान है social studies है सामाजिक विध्यान है तो ये सारा जो portion है ये 80 नमबर का है इसके बाद में quantitative, aptitude and logical reasoning ये 20 नमबर का है तो ये जितने भी topics आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे है ये सारे topic आपको course में as a tease करवाए गई है दूसरी बात इनकी जो आने वाला जो time है मतलब कि जो next month है उसके अंदर जो course में जिन लोगों ने join कर रखा है उनको तो free of course हम provide करवाएंगी क्या test series और जो बच्चे मतलब course purchase नहीं कर पारे फिलाल तो course जो हमारा चल रहा है वो discount पे चल रहा है उसको easily अब label है आप easily purchase कर सकते हैं लेकिन अगर जो बच्चे course purchase करने के लिए आपी फिलाल eligible नहीं है या किसी प्रकार की कोई problems है तो वो हमारी जो future में या next month में जो test series आएंगी उनको भी purchase कर सकते हैं इसके बाद में हम इसमें देखते हैं exam pattern exam pattern के अंदर जो questions है वो 150 number के questions है वो 150 questions है per question 2 numbers का है जो की 300 marks की हो जाएंगे और सारे questions कैसे है objective type और अगर बात करूँ मैं exam mode तो exam mode आपका रहेगा offline ना की online CBT based paper नहीं है computer based paper नहीं है offline paper है इसके बाद में जो second round है उसमें GD और PI है group discussion और आपका क्या रहेगा personal interview रहेगा जो की 100 number का है तो ऐसे करके exam 400 number का हो जाता है अब बात करें तैयारी कैसे करें तैयारी में तीन मैने बच रहे हैं तीन मैने में सबसे अची चीज मैंने बताया कि सबसे पहले तो आपको क्या रखना है एक तरफ तो आपको syllabus रखना है दूसरी side previous year paper रखने है exam के syllabus को और उससे related जो आपके पास में material है उसको इस तरीके से use करना है जैसे एक example लेते हैं कि जब भी हम किसी शादी में जाते हैं तो क्या करते हैं हम हमारी शादी में जाते हैं तो पूरा का पूरा अलमारी उठा के कपड़ों की थोड़ी न लेके जाते हैं वो चीजे लेके जाते हैं selected material लेके जाते हैं एक या दो जोड़ी कपड़े और एक या दो जोड़ी शूस लेके जाते हैं तो उसी तरीके से तीन महीने में उस syllabus में से हमें वो वो चीज या वो वो selective material सेलेक्ट करना है जो हम exam के day ले जा सकें और इन सारी चीजों की तैयारी हमारे course से आने वाले time के अंदर जो आपको test series provide करवाई जाएंगी वहां से साथ की साथ में self study से self study के अंदर मैंने बता दिया कि कौन सी चीज़े आप कहां से पढ़ सकते हैं तो आप अपनी तैयारी को क्या कर सकते हैं आगे और जादा stronger than stronger कर सकते हैं मजबूती से और जादा मजबूती की ओर ले जा सकते हैं और रही बात हम gk के अंदर gk के अंदर आपकी एक portion और भी आएगा current affairs का तो आपकी जो current affairs है ये आप magazine के through या हम जैसे आपको pdf provide करवाएंगे उनके through आप इनको और जादा अच्छे से कर सकते हैं एक्जाम आपकर जो है objective type है written based या फिर बात करूँ descriptive type पर नहीं है जिसके अंदर आपको बहुत जादा कुछ लिखना है option टिक करने है तो आप इनके लिए जितने possible हो सकें उतने ही आप MCQ लगाईए जितनी जादा test series दे सकें उतनी जादा test series दीजे क्योंकि पड़ सब कोई लेते हैं लेकिन test जब देते हैं जब पता चलता है कि हमारी actual condition क्या है exam के perspective से तो वो सारी चीज़े आपको किन से पता चलेंगी MCQ से और previous year paper solve करना मत भूलना previous year से ही पता चलेगा कि question pattern कैसा आता है क्योंकि अभी किसी के पास कोई भी question pattern नहीं है कि कोई साब question कहां से कितना आएगा कोई भी teacher आपको नहीं बता सकता है ये सारी चीज़े कहां से पता चलेंगी previous year paper से तो previous year paper हमारे जो हमारा जो channel है उसके उपर हमने mention करवा रखे हैं बच्चों को सारी चीज़े हमाँ पे already mention की गई है already provide करी गई है आने वाले कुछ दिनों के अंदर test series भी provide करवा दी जाएंगी free of cost जो बच्चे पहले से course में enroll है जो बच्चे अब भी course में enroll करेंगे उनको भी हम test series provide करवाएंगे और जो बच्चे course purchase नहीं कर पा रहे उनको हम paid में यानि की पैसे लेके वो test series provide करवा देंगे दूसरी बार आगे आने वाले time में इसी तरीके का कोई भी latest update या फिर judy श्री या are you late या फिर किसी भी low से related कोई भी जो update या news होगी वो आप हमारे channel पर free of cost provide करवाते हैं हम तो आप उसके लिए हमारा channel subscribe करना न भूलें और जो bell icon है उसे press कर लें धन्यवागत